अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to another informative video. आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में हम सीखेंगे कि Alipay से Pakistan में withdraw कैसे ले सकते हैं, Alipay से out of country payment transfer कैसे करते हैं, is it possible to receive payment on Alipay from other countries, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या हमें Alipay को यूज करना चाहिए दूसरे कंट्रीज से पेमेंट मंगवाने के लिए। ये सब कुछ हम चल के सेलफोन की स्क्रीन के ऊपर देखने वाले हैं। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज आप दोस्तों को बता दूं कि अगर आप स्टूडेंट हैं और china के अंदर एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, या आप अलीबाबा से परचेजिंग करते हैं या अली एक्सप्रेस से परचेजिंग करते हैं और आपको यहाँ Pakistan से पेमेंट सेंड करनी होती है, तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा, उन फैमिलीज को सजेस्ट करूंगा जिनके स्टूडेंट यहाँ से वहां एजुकेशन के लिए गए हुए हैं, या उन लोगों को जिनको चाइनीज होलसेल मार्केट से चीजें बाय करनी होती हैं और उनको पेमेंट ट्रांसफर करनी होती है, वो Alipay को ऐसे पेमेंट चैनल यूज करें। अगर वो बैंकिंग सेक्टर को यूज कर रहे हैं या, या नया पे, सादा पे या स्क्रेल किसी भी प्लेटफॉर्म को यूज कर रहे हैं, Alipay के थ्रू आप सबसे कम फीस में china पेमेंट भेज सकते हैं। अब हम चलते हैं सेलफोन की स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं बाकी का प्रोसेस। लेकिन स्टार्ट करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है, फर्स्ट टाइम चैनल के ऊपर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, पहले से मौजूद है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। सब्सक्राइब करने से, लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाता, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। आप हौसला अफजाई करते रहेंगे तो हम आपके लिए इंफॉर्मेटिव और ऑनलाइन अर्निंग की वीडियोस लाते रहेंगे।
जी तो गाइस, मैं सेलफोन की स्क्रीन के ऊपर आ गया हूँ और अगर आप देखें यहाँ पे तो आपको ऊपर ये पे, कलेक्ट और पॉकेट ये सब ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, लेकिन आपको नीचे राइट साइड पे अकाउंट का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, इसको आपने प्रेस करना है। आप अपनी प्रोफाइल के ऊपर आ जाएंगे, यहाँ पे बैलेंस का ऑप्शन आ रहा है, इसको आपने प्रेस करना है। इस सरफेस के ऊपर जब आप आ जाएंगे तो आपको दो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, withdraw का टॉपअप। टॉपअप के थ्रू आप अपने अकाउंट में बैलेंस डाल सकते हैं और withdraw का ऑप्शन आ रहा है, withdraw को आप जब यहाँ से प्रेस करते हैं तो आपको यहाँ एक नोटिफिकेशन नज़र आ रहा होगा, add a Chinese mainland debit card for withdrawal. ये तो Pakistan में हमारे पास अवेलेबल नहीं होता, ये तो यहाँ पे Pakistan में अवेलेबल नहीं है, ये तो सिर्फ चाइनीज़ पीपल के लिए होता है। तो इस तरीके से तो हम withdraw नहीं कर सकेंगे। तो इट्स मीन कि इस ऐप के ऊपर से हम डायरेक्टली यहाँ से withdraw नहीं कर सकते। लेकिन एक ऑप्शन है, वो ऑप्शन मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि आप यहाँ से किसी को पेमेंट ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं। तो आपने सिंपल होम के ऊपर वापस आ जाना है और यहाँ पे पे का ऑप्शन आ रहा है। आ, ये जो सरफेस ओपन हुआ है इसके ऊपर आपके पास जो है वो ऑप्शन आ गया है ऐड बैंक कार्ड का। तो आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे वीज़ा कार्ड जो है सारे कार्ड्स के ऑप्शन अवेलेबल हैं, यानी यहाँ पे आप अपने क्रेडिट कार्ड, अपने डेबिट कार्ड को यूज़ करते हुए वेस्टर्न यूनियन कार्ड जो भी आपके पास है नया पे का सारे ऑप्शन आ रहे हैं, यहाँ से आप उसको ऐड कर सकते हैं। जब कार्ड ऐड हो जाएगा उसके बाद आप पेमेंट कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो यहाँ से हम वापस आते हैं। जब वापस आते हैं तो आप देखें यहीं पे आपको दो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, रिसीव और ट्रांसफ़र का, यानी आप इसमें रिसीव भी कर सकते हैं और ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। तो ट्रांसफ़र को यहाँ से आपने प्रेस करना है।
और आप ट्रांसफ़र टू Alipay, यानी आप आगे जो जिसको भेज रहे हैं उसके पास Alipay है तो आप Alipay में भी भेज सकते हैं, transfer to bank card bank में भी भेज सकते हैं, ट्रांसफ़र टू अदर ऐप। अब withdrawal के लिए आप कौन सा ऑप्शन यूज़ करेंगे? अगर यहाँ पे आपका बैलेंस होगा तो आपको यहाँ पे आपका बैलेंस शो होगा, आप ट्रांसफ़र टू अदर ऐप कर लेंगे, आप ट्रांसफ़र टू अदर ऐप को प्रेस करेंगे तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपको कोई ऐसी ऐप भी नज़र नहीं आ रही कि आप ट्रांसफ़र करके अपनी अमाउंट को जो है वो दूसरी किसी ऐप में ट्रांसफ़र कर लें और उसको withdraw कर लें। तो इट्स मीन कि Alipay को आप सिर्फ यूज़ कर सकते हैं पेमेंट भिजवाने के लिए china में। ये स्पेसिफिकली चाइनीज़ पीपल के लिए है या उन लोगों के लिए है जो अपने कंट्री से china में पेमेंट भेजना चाहते हैं, यानी इसके थ्रू आप पेमेंट रिसीव तो कर लेंगे लेकिन उसका withdrawal पॉसिबल नहीं है। तो इस ऐप के ऊपर जो आपको पे और कलेक्ट के ऑप्शन नज़र आ रहे हैं ये सिर्फ उन लोगों के लिए हैं जो china में हैं और वो कलेक्ट करना चाहते हैं, तो वो कलेक्ट को यहाँ से प्रेस करेंगे तो ऊपर थ्री डॉट आ रहे हैं, इसको जब आप प्रेस करेंगे तो उसके बाद जो है ये आपको रिसीव या Alipay को आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे अकाउंट नंबर आपको देना होगा, यानी जो भी आपका Alipay का अकाउंट है या मोबाइल नंबर जो भी है आपका। यहाँ पे जो सर्विस है वो फ्री है, नीचे रीज़न ऑप्शनल है जो भी आपने लिखनी है और यहाँ से कंफर्म कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से जो है वो यहाँ वहाँ पे बैठा हुआ बंदा जो है वो अपनी डिटेल यहाँ Pakistan में या किसी और कंट्री को send कर सकता है जो कि पेमेंट send करने के लिए रिक्वायर्ड होती है। लेकिन मुझे इतनी ज़्यादा एफर्ट के बाद भी कोई एक ऐसा भी ऑप्शन नज़र नहीं आया कि Alipay पे रिसीव हुई पेमेंट को जो है वो Pakistan में withdraw किया जा सके या किसी और ऐप पे ट्रांसफ़र करके withdraw किया जा सके। तो आपने Alipay को अगर यूज़ करना है Pakistan में तो इसका अकाउंट ईजिली क्रिएट हो जाता है, जिसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बताया कि इस ऐप को आप पेमेंट send करने के लिए यूज़ करें क्योंकि इसके ऊपर फ़ी जो है वो बिल्कुल ही माइनर है। ये ऐप जो है वो ऑथेंटिक है, सेफ़ है वो, लेकिन अगर आपने कहीं से पेमेंट रिसीव करनी है तो आप अदर सोर्स को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन Alipay को मैं प्रेफर नहीं करूंगा क्योंकि इसका withdrawal जो है वो आपके कंट्री में फिर पॉसिबल नहीं होगा। तो नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो तक दोस्तों से चाहूँगा इजाज़त, लेकिन जाते जाते आप लोगों से रिक्वेस्ट कि अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर देना। अल्लाह हाफिज़।